तो हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल ओ फ्रेंड आज की वीडियो सिरीज के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एनपी कम्प्लीट को यह हमारा यूनिट नबर फाइब का लास्ट टॉपिक है यहीं के साथ हम लोग अनलाक्सिस डिजाइन अफ अल्गरिफम को एंडिंग प्रोसेस तक लाके हमने छोड़ दिया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने पिछला वीडियो देखे होंगे अगर आपने उन वीडियो को नहीं देगा तो जरूर देख लिएगा ताकि यूनिट बन से यूनिट फाइब तक पूरे कंसेट आपको कवर अप मिलेंगे इस वीडियो सिरीज के अंदर और आने वाले तुस दिनों में आपको important question के regarding video series मिलेगा तो बिल्कुल कवराने की जरूरत नहीं है और भी another subject की regarding आपको video series मिलेगा तो बस अपने support और पयार को मारे चनल के मात्रम से बनाये रखिएगा आईए हम लोग इस last topic को cover up करके इसको खत्म करते हैं और ये काफी छोटा topic है कोई बहुत बड़ा इसमें इसको complex करने की जरूरत नहीं है जितने point आपको बताया जा रहे हैं बस उतने ही point को आप no down कर लेंगे तो आपका ये topic cover up हो जाएगा पहला point इसके अंदर कहा रहा है कि यह a problem is called NP जिसे हम लोग non-deterministic polynomial कहते हैं if its solution can be guessed and verified in a polynomial time यानि जब किसी भी problem के solution को हम guessed करते हैं या फिर उतको verify करते हैं polynomial time के according तो उस condition में यह आपका NP complete का process कहलाता है अगला point कहा रहा है कि non-deterministic means that no particular rule is followed to make the guess यानि non-deterministic का मतलब यह होता है कि जो आपकी values होंगे वो particular नहीं होंगे जो भी हम guess किये रहेंगे उसके according अगला point कहा रहा है कि for problem is NP and all other NP problems are polynomial time reducible to it is the problem is called NP complete problem और यह उसका एक figure है जो कि figure आप इस figure के according NP complete को समझ सकते हैं और examination में अगर आप figure बनाते हैं तो आपके लिए बहुत ही बहतरी होगा और बहुत ही बहतर होगा तो यह आपका last topic था मुझे पूरी उमीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा और इसी के साथ हम लोगों ने unit number 5 तक की पूरे concept को cover up कर लिया और जल्द हम लोग आने वाले कुस दिमों के अंदर next subject को start करेंगे तब तक आप इस subject को अच्छी तरीके से cover up कर लीजिए और क